Hello dear friends, this is Mahima and you are watching Rice Smart Hindi. कैसे हैं आप सभी? तहे दिल से आप सभी का स्वागत है यार। बहुत ही मज़ा आता है मुझे तो इस vocabulary के सेशन में। मुझे नहीं पता तुम लोगों को आता है कि नहीं आता, क्योंकि अगर आता होता तो तुम लोग कमेंट करते भाई प्लीज़ कमेंट करना सीख जाओ कि सेशन कैसा लगा। जो टीचर के एफर्ट्स होते हैं ना, वो टीचर बहुत खुश हो जाता है, एफर्ट करने के बाद भी खुश हो जाता है, ठीक है, ताकि उस चीज़ का आपको फ़ायदा भी हो रहा है या नहीं हो रहा है ये पता होना चाहिए, है ना। चलिए चलो यार, बहुत अच्छा लगता है ऐसे vocab के क्लासेस में आते हैं जब हम, तो बहुत सारे ऐसे वर्ड्स लेकर आते हैं, बहुत सारी ऐसी ट्रिक्स याद करके आते हैं जो बहुत ही फनी होती है और बहुत ही इंटरेस्टिंग होती है, है ना। तो मैंने आपको जैसा बोला था कल भी कि ज़रूरी नहीं है जो ट्रिक्स मैं आपको बता दूं वही आपको करनी है, आप भी अपनी ट्रिक्स बता सकते हो भाई, कुछ मुझे भी सिखा दो, रोज़ सीखने आते हो कुछ सिखा भी दो, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम शुरू करते हैं, लेकिन यार प्रॉमिस एक चीज़ करनी है कि आपको ये सेशन पूरा एंड तक देखना है और लाइक करना है और आग की तरह फैलाना है, आग की तरह। आग पता है कैसे फैलती है, पता है ना, तो कभी मौका दो आग लगा के दिखाएंगे, ठीक है। तो यार आग की तरह फैला दो इस सेशन को। और आज जो वर्ड्स है ना, मैं कह रही हूँ इतने प्यारे वर्ड्स हैं, इतने प्यारे वर्ड्स हैं, मौका दो, देखो तो सही तुम्हारे दिल पे क्या क्या लिखते हैं हम आज। चलो भाई आज का पहला शब्द देखते हैं। पहला वर्ड आता है इग्नोबल। इग्नोबल भाई, इग्नोबल का मतलब होता है ऐसा इंसान जो बहुत ही शेमफुल है, ठीक है, मतलब इग्नोर करने लायक है, इग्नोर करने लायक है, ठीक है। और दूसरी चीज, ऐसे याद नहीं करना तो ऐसे करो, नॉट नोबल, अच्छा व्यक्ति नहीं है, नॉट नोबल, ठीक है। तो भाई ये जो है इसको अब इग्नोर कर रहा है, ठीक है, ये इग्नोर करने लायक है तो ये इसको इग्नोर कर रहा है। और अब ये कह रहा है बस अब बहुत सुन ली तेरी मैंने, इब ना सुनू एक, इब, इब ना सुनू एक, है ना, तो इब ना सुनू एक भी तेरी, ठीक है ना। तो भाई इसके सिनोनिम देखो, वाइल, अगर हम इसको ऐसे याद करने की कोशिश करें, वाइल से अगर नहीं याद हो रहा तो इसको कर दो ईवल। ईवल चीज़ें जो होती है वो बेकार होती हैं, बहुत गंदी होती हैं, ठीक है। तो ईवल से याद कर लो, ये पहले लगा दो, ठीक है। डेस्पिकेबल, डेस्पिकेबल इसका दूसरा सिनोनिम है। तो भाई इग्नोर करने लायक जो है एक इंसान वो है इग्नोबल या फिर नॉट नोबल, शेमफुल इंसान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखो, इग्नाइट। भाई इग्नाइट, नाइट में, नाइट में अगर लाइट चली जाए, नाइट में अगर लाइट चली जाए, व्हाट्सएप लैंग्वेज में ऐसे ही लिखते हो ना तुम लोग, या फिर ऐसे लिखते हो गुड नाइट, गुड नाइट ऐसे लिखते हो ना, शायद कुछ ऐसे ऐसा लिखते हो, है ना। तो नाइट में अगर लाइट जले जाए और नहीं हो आ, घर में एक आ, वो ना हो, क्या कहते हैं उसको भाई, इन्वर्टर ना हो, ठीक है, तो क्या करोगे, कैंडल जलाओगे, कैंडल जलाओगे, ठीक है। तो आग लगाना, आग ही तो लगाओगे, इनफ्लेम करोगे, ठीक है ना। टू कॉज और to start something, start burning और एक्सप्लोड, ठीक है, इनफ्लेम या फिर किंडल। कैंडल में, किंडल को मत ऐसे पढ़ना, कैंडल से पढ़ो, कैंडल में आग लगाना, इनफ्लेम, ठीक है। तो आग लगाने का काम सिर्फ कैंडल में किया करो, बाकी जगहों पे आग लगाने का कार्य बंद कर दो, ठीक है। तो इग्नाइट का मतलब होता है कि इनफ्लेम, ठीक है, बर्निंग, बर्न करना शुरू करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखो भाई, फिरोशियस। भाई ये फोटो मुझे जेन्युइनली बहुत पसंद आई, मतलब सच बता रही हूँ, मुझे बहुत सुंदर लगी फोटो, डरावनी है लेकिन बहुत सुंदर है, मतलब कितनी आ, बहुत ही फिनिशिंग से ये फोटो बनाई गई है, है ना। देखो भाई जो फर वाले एनिमल होते हैं, ठीक है, ओ यू एस वाला क्या मतलब होते हैं वर्ड्स, फुल ऑफ, है ना, फुल ऑफ, फुल ऑफ। तो जो फर वाले एनिमल होते हैं यूजुअली, नॉट सारे, सभी फर वाले एनिमल्स जो हैं वो वॉयलेंट नहीं होते, वो फ्राइटनिंग नहीं होते, वो गुस्से वाले नहीं होते, ठीक है। लेकिन मोस्टली यूजुअली जितने भी फर वाले एनिमल हैं, मतलब ये वाले जो भैया हैं, ये बहुत ही डरावने हैं। तो फिरोशियस का मतलब होता है फियर्स, मतलब होता है रेवनस। इसको कैसे याद करोगे, रावण जो था वो भी बहुत ज्यादा वॉयलेंट था, है ना, रावण, रावण, ठीक है, रावण जो था वो बहुत ज्यादा डरावना था, फिरोशियस था, ठीक है, ऐसे याद करो, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखो, मॉर्बिड। मॉर्बिड, अब एक बात बताओ, मोर बीड़ी, एक के बाद एक बीड़ी पियोगे तो कहाँ जाओगे, कहाँ जाओगे बताओ, कहाँ जाओ, भगवान के पास जाओगे, ठीक है। मोर बीड़ी, अगर एक के बाद एक बीड़ी पियोगे तो फिर, तो फिर कहाँ जाओगे, हैं, भगवान के पास जाओगे, ठीक है। तो मॉर्बिड का मतलब होता है too interested in unpleasant subjects, ऐसी गलत चीज़ों में अपने आप को इंटरेस्टेड दिखाना या रखना, जिससे स्पेशली डेथ, ठीक है, जिससे आप भगवान को प्यारे हो जाओ, ठीक है, राम को प्यारा हो गया, है ना। तो इसका जो सिनोनिम है वो है मकैबर और दूसरा है ड्रेडफुल, ठीक है, हार्मफुल जो चीज़ होती है, डेडफुल होती है, ठीक है।
सही है ना? तो ऐसी चीज़ों में अपने आप को बहुत दूर रखना है ऐसी चीज़ों से, ठीक है। चलो नेक्स्ट वर्ड है परफंक्टरी। परफंक्टरी, ठीक है। परफंक्टरी का मतलब होता है कोई ऐसी चीज done quickly without taking care और इंटरेस्ट, जल्दी जल्दी से कोई काम कर देना विदाउट टेकिंग केयर, मतलब ध्यान से नहीं और इंटरेस्ट से नहीं करना, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स हैं एक ऑफ हैंड और एक है हीडलेस, हीडलेस, ठीक है। तो ज़्यादा ध्यान से नहीं करना, मेटिकुलसली नहीं करना, ठीक है, मेटिकुलस, केयरफुल तरीके से नहीं करना, ठीक है, ठीक है ना। तो ये सारे क्या हैं आपके, हम्म, इसके उल्टे शब्द हैं, ठीक है। एंटोनिम नहीं है लेकिन एक तरीके से मीनिंग अगर देखा जाए तो ये यही कहना चाह रहा है कि विदाउट टेकिंग केयर या इंटरेस्ट तरीके से कोई काम कर देना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है असर्टेन। असर्टेन, असर्टेन का मतलब होता है कोई चीज खोजना, डिस्कवर करना। जब आपको कोई चीज डिस्कवर करते हो तो वो आपको चीज समझ में आ जाती है। अभी जो अंकल हैं ये डिस्कवर करने की कोशिश कर रहे हैं कि इनको कुछ मिल जाए, ठीक है। तो जब कोई ऐसी चीज होती है तो आप उसको कॉम्प्रीहेंड कर पाते हो, मतलब समझ पाते हो, और दूसरी चीज परसीव कर पाते हो, मतलब एक्सेप्ट कर पाते हो। जब आप एक्सेप्ट करते हो तो कोई चीज परसीव करते हो, रिसीव करते हो, ठीक है। तो इसका मतलब होता है to discover something. Next word देखो, बीवेल। इसका निमोनिक ना जब मैं पढ़ रही थी ना, मेरे को तभी समझ में आ गया था कि इसका निमोनिक क्या बनाऊंगी मैं, ठीक है। इसका निमोनिक मैंने बनाया बवाल। एक बात बताओ, ये जो छोटे बच्चे होते हैं ये काय बात के लिए भाई इतना रोते हैं? क्यों रो रहे हो लल्ला, काहे रो रहे हो लल्ला, हैं? क्यों रोते हैं ये, क्यों बवाल करते हैं इतना, हैं? कभी खाना खाना है तो कभी सुसु जाना है, कभी ये करना है तो कभी वो करना है, कुछ भी इनके हाथ में दे दो इनको वही चाहिए, है ना। तो बवाल करना, एक्सप्रेस ग्रेट सैडनेस, दुखी है ना ये, इनके हिसाब से देखो तो ये दुखी है, हमें ये चाहिए तो भाई चाहिए। छोटा बच्चा उसको थोड़ी पता है प्रोज एंड कॉन्स, ठीक है। तो भाई ये बवाल करते हैं जब इनको कुछ कुछ चीज़ चाहिए होती है या इनको कोई चीज़ इनकी नहीं बात मानी जाती तो ये डिसअपॉइंट हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं और बवाल करते हैं। तो बिवेल का मतलब होता है sadness, to express great sadness, ठीक है। तो इसका जो सिनोनिम्स होंगे वो होंगे मोन और एक होगा रू, ठीक है जी। तो बवाल करना, ठीक है, ऐसा लग रहा है इसको मैंने पता नहीं क्या पहना सा दिया है, तो इसको हटा देते हैं भाई, बच्चा अच्छा नहीं लग रहा अब, ठीक है। तो बवाल कर रहा है देखो, और ये देखो दूसरा वाला देख लो, इसकी शक्ल देखो एक बार, ये कह रहा है कोई बात नहीं। वैसे बड़े भाई बहन होते बहुत भाई साहब खतरनाक है, मतलब छोटे वाले को पिटवा पिटवा के साइड कर देंगे, उसके बाद अपने आप को ऐसा दिखा देंगे कि हमसे अच्छा माँ बाप के लिए कोई है ही नहीं। गजब यार। रेप्लीट, भाई ये एक चीज है इसका मतलब होता है कि ये जो प्लेट है ना, प्लेट जो है री रीप्लेट कर करके कर करके, मतलब प्लेट पे आप जब बार बार खाना डालोगे, खत्म हुई फिर डाल दो, खत्म हुई फिर डाल दो, री री रीटेक करते रहो, ऐसे करते रहो, री रीप्लीट करते रहो, री दे ये फिर तू ले, फिर एक और बार ले, फिर तू एक और बार खा। तो इसका मतलब है वो प्लेट जो है ना वो फुल रहेगी, <clears throat> प्लेट जो है वो फुल रहेगी और खाने से रहेगी, खाना ही तो डाल रहे हो। तुम्हारे घर भाई गेस्ट आते हैं, हैं मम्मी को देखा भाई एक बार तो मतलब पूछे बिना रहेंगी ही नहीं, मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक ही बार पूछेंगी, कम से कम छह सात बार, नहीं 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 एक और बार, नहीं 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 एक, अरे भाई हमसे तो कभी तुमने नहीं पूछा मैया इतनी बार है, जितनी दफा तुमने उनसे बार पूछ लिया। हमें तो भैया उस टाइम ही दिखते हैं बिस्किट बिस्किट होते थे ना पुराने टाइम में, जब गेस्ट आते थे तभी बिस्किट निकलते थे। अब देखो कमाल है, वैसे टाइम कितना चेंज हो जाता है, ठीक है। तो full specially with food, replete का मतलब होता है फुल स्पेशली विद फूड। तो री बार री, रीप्लेट करना, प्लेट को दोबारा से भरना, रीप्लेट करना, फुल रखना उसको, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स हैं फिल्ड और है लोडेड। अब ये देख लो। <clears throat> अच्छा, एक इससे एक और चीज याद आई, फिर शादी में तुमने वो लोग देखे हैं जो उनको लगता है यार हम ना सिर्फ एक ही बार जा पाएंगे खाना लेने, उसके बाद हम दोबारा जा ही नहीं सकते। मतलब पता नहीं उनको क्या प्रॉब्लम होती है। मतलब मैं क्या करती हूँ, मैं बार बार ले सकती हूँ लेकिन मैं अपनी प्लेट ना थोड़ी सी बेटर दिखाती हूँ, मतलब ज़्यादा भर नहीं सकती मैं, है ना, थोड़ा थोड़ा लो लेकिन बार बार ले लो। और कुछ लोग होते हैं जो उनको लगता है कि भाई दूसरी बार चलेगा तो यार दुनिया क्या कहेगी, मतलब शर्म के मारे या उनको दिक्कत होती है जाने में, आलसीपन है, आलस भरा हुआ है इस ज़िंदगी में, तो नहीं जा पाएंगे, तो एक ही बार ही भर लो। भाई गजब ही होती है, किसी किसी की प्लेट तो यहाँ यहाँ तक पहुँच रही होती है। तो वो भी सीन बड़ा गंदा होता है। वो थ्री इडियट्स वाला मुझे सीन याद आ गया कि उसमें वो तीनों चले जाते हैं, है ना, देखा कितनी बड़ी प्लेट में कितनी छोटी प्लेट होती है, उसमें कितना सब भर लेते हैं, वो रिप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो फिल्ड और लोडेड, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखो, स्लगर्ड। देखो ये जो गार्ड होते हैं, गार्ड होते हैं, जो गार्ड अंकल होते हैं, हैं एटीएम्स पे या फिर गेट्स पे, वो एक टाइम के बाद बहुत ज़्यादा लेजी हो जाते हैं, हो जाते हैं ना। मतलब एटीएम वालों को देखा है, एटीएम वाले गार्ड्स को कितने परेशान होते हैं भाई वो अपनी ज़िंदगी से। मैं कह रही हूँ जब देखो वो तब सो रहे होते हैं भाई, ऐसी नौकरी कसम से, मतलब क्या ही भगवान ने उनको दे दी है कि मतलब बहुत डिफिकल्ट जॉब है, जॉब कोई भी इजी नहीं है, लेकिन जब जाओगे वो एक छोटी सी नैप ज़रूर ले, ले रहे होते हैं अगर कोई नहीं है तो, तो लेजी रहते हैं ना, लेजी पर्सन, ठीक है। तो इसका जो सिनोनिम है वो है लैगर्ड और डॉडलर, डॉडलर, ठीक है।
चलो नेक्स्ट वर्ड भाई, इसका निमोनिक मुझे बहुत ही बढ़िया लगा, सकर। देखो एक बार मेरे पड़ोस में एक नई लड़की आई रहने, नहीं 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 सॉरी सॉरी, एक नया एग्जाम्पल बनाते हैं, है ना। एक बार मेरे पड़ोस में एक हैंडसम लड़का आया रहने, है ना, और उसके घर में शक्कर खत्म हो गई थी, शक्कर, शुगर, शक्कर खत्म हो गई थी। और उसने आके घंटी बजाई और मैंने गेट खोला, मैंने बोला ओ wow what a handsome man. नहीं, मैंने गेट खोला और मैंने बोला यस, तो उसने बोला शक्कर है, कटोरी आगे करके। अबे यार तुम शक्कर क्या, तुम कुछ और मांगते भाई, दिल मांग लेते हम दिल दे देते, तुम शक्कर पे अटक गए। तो भाई उसने शक्कर मांगी, हमें शक्कर देनी पड़ी और फिर टाटा बाय बाय। तो शक्कर मांगने आया वो और मैंने उसकी हेल्प कर दी। तो सकर का मीनिंग होता है हेल्प करना, एड, सपोर्ट, ठीक है, हेल्प करना, to help given to someone, specially someone is suffering और इन नीड। अब भाई वो नीड में ही था, उसको जरूरत थी, है, चाय बना रहा था, उसने देखा चीनी नहीं है भाई, शक्कर नहीं है। अब जब जब तक वो मंगाता तब तक तो वो आके वहाँ हमें दर्शन दे गया था, इतना ही बहुत था, है ना। तो बस फिर शक्कर मांगी, हमने उसको शक्कर दे दी, भाई खुश होके चला गया। तो मतलब मैंने उसको हेल्प कर दी, हेल्प कर दिया, ठीक है। तो सकर का मतलब होता है सपोर्ट और एड, ठीक है। तो भाई ऐसी सबकी मदद करनी चाहिए हमें ज़िंदगी में, मददगार बनना चाहिए हमें, ठीक है। तो ऐसे साइड में कोई हैंडसम लड़का हो तो फिर तो अच्छी खासी मदद कर दो, है ना। चलो तो यार आज के लिए बस हम इतना ही करेंगे। आज के जो वर्ड्स थे वो निमोनिक ट्रिक्स अगर आपको भी कोई और आती हो अच्छी और इंटरेस्टिंग तो ज़रूर ज़रूर शेयर करना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलेंगे। Good night, take care, God bless you all, bye bye.